हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? होप कि आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज मैं अपने नेक्स्ट टॉपिक को पढ़ने जाएँ जिसका नाम है ट्रीटमेंट ऑफ मटेरियल Wastage लॉसेस। दोस्तों मटेरियल के अंदर बहुत सारा Wastage होता है। दोस्तों Wastage क्या होता है? जब भी कोई सामान को मैन्युफैक्चर यानी कि प्रोड्यूस जब हम लोग करते हैं तो उसको बनाने के टाइम पे कुछ नुकसान होते हैं। वो नुकसान या तो भैया ऐसे होते हैं जिससे कुछ हमको बेनिफिट निकल जाए या तो बेनिफिट नहीं निकलेगा। एग्जाम्पल, जब भी कोई फर्नीचर का काम होता है तो फर्नीचर का काम करने के लिए हमको टिम्बर यानी कि लकड़ी का यूज़ करना पड़ता है। तो लकड़ी जब काटते हैं तो कुछ पटे पीसेस बच जाते हैं। वो ये पीसेस या तो काम के होंगे या तो काम के नहीं होंगे। काम के होंगे तो कुछ बेनिफिट्स हो जाएगा और काम के नहीं होंगे तो नुकसान हो जाएगा। लकड़ी का जो बुरादा होता है वो भैया काम में आ गया तो भैया उसका बेनिफिट हो गया, नहीं काम में आया तो उसका नुकसान हो गया। तो कुछ नुकसान ऐसे होते हैं जो कि हमको सामान को बनाने के टाइम पे होते हैं, जिसको हम लोग वेस्ट बोलते हैं, Scrap बोलते हैं, Spoilage बोलते हैं, डिफेक्टिव बोलते हैं। एग्जाम्पल, शीशा इतने बड़े साइज में आता है, ठीक है, और आपको इतने साइज के शीशे का काम है, तो भैया अब इतने साइज का शीशा क्या हो गया, दुकानदार के पास में वेस्ट हो गया ना, लेकिन वो आपसे पैसा क्या करेगा, पूरे का मांगेगा, ठीक है भैया, कहेगा हम क्या करेंगे, आपको इतना पैसा देना पड़ेगा, ठीक है। तो दोस्तों यही चीज़ होता है जो कि Wastage होते हैं, ठीक है। तो हमको हर एक चीज़ को अच्छे से समझना होगा क्योंकि सबका मीनिंग अलग अलग है। और दोस्तों अगर बिजनेस के अंदर आपका वेस्ट होता है तो वो वेस्ट को हम लोग कैसे ट्रीट करते हैं। अब एग्जाम्पल के तौर पर जो मैंने आपको एग्जाम्पल दिया, शीशे वाला एग्जाम्पल है, शीशे का साइज इतना बड़ा है, ठीक है, दुकान में आप खरीदने गए आपको इतना बड़ा शीशा चाहिए, ठीक है, दुकानदार आपको जो शीशा देगा ना वो अब वो शीशे को काट के भैया आपको दे दे, वो कहेगा ठीक है, लेकिन आपसे पैसा जो है पूरा चार्ज करेगा, इसका भी चार्ज करिएगा, ठीक है। इसको आप छोटे में ऐसे समझ जाओ, यानी कि आपको इतना शीशा चाहिए, ठीक है। अब वो इतना क्या करेगा, वो आपसे पैसा पूरा चार्ज करेगा, यानी कि उसने आपके cost में ही प्राइस को ऐड कर दिया, उसके ये नुकसान नहीं हुआ। तो वैसे ही बिजनेस के अंदर हम लोग इस चीज़ को कैसे करेंगे। पहले आपका आ गया waste, it is a part of basic raw material, यानी कि ये रॉ मटेरियल का ही पार्ट होता है। जैसे फर्नीचर में टिम्बर का ही पार्ट होता है, which is loss, जो कि खत्म हो जाता है processing and does not have any recovery value, जिसकी वैल्यू बिल्कुल भी नहीं होती है। समझ आ गया ना जी। यानी कि सामान बनाने के टाइम पे कुछ चीज़ें ऐसी होती है जिस जो अपनी वैल्यू खो देता है और उसका हमको फायदा बिल्कुल भी नहीं मिलता, ठीक है जी। अब जो वेस्ट होता है वो या तो दिखेगा, सॉरी, या तो क्या बोलते हैं इनविजिबल होगा, जो नहीं दिखेगा, which can not be collected, जिसको कलेक्ट नहीं कर सकते या फिर जिसको हम लोग बेच नहीं सकते। यानी कि वेस्ट वो होता है जो कि इनविजिबल है, हमको दिखाई नहीं देगा, which can not be collected, जिसको हम कलेक्ट नहीं कर सकते, और which can not be sold, जिसको बेच नहीं सकते। एग्जाम्पल गैस, अब मानो आप दूध की चाय बनाए हो तो दूध जब गर्म करोगे तो हवा में हो जाएगा ना, तो गैसेस, स्मोक, डस्ट, स्लैग, तो ये सब एक ऐसा नुकसान है जो कि हमको दिखाई नहीं देता, जिसको हम इकट्ठा भी नहीं कर सकते और बेच भी नहीं सकते, ठीक है। लॉसेस ऑकर्ड बाय इवेपोरेशन, मैंने क्या बोला था, इवेपोरेशन से कुछ नुकसान हो गया, ठीक है जी। तो ये सब इनविजिबल लॉस होते हैं, इसको वेस्ट माना जाता है। केरोसिन आपका स्पीड ओवर द केरोसिन आपका फ्लोर पे गिर गया, जो कि इज विजिबल तो है बट आप उसको दोबारा से इकट्ठा नहीं कर सकते, केरोसिन इकट्ठा करोगे तो हवा में हो जाएगा, ये भी एक टाइप का वेस्ट है। तो दोस्तों waste similarly the unusable raw material, यानी कि रॉ मटेरियल का वो पार्ट जो कि आप दोबारा आप यूज नहीं कर सकते, जिसको दोबारा बेच नहीं सकते, तो वो अब आपके क्या हो गया, वेस्ट हो गया।
वेस्ट की कोई भी रिकवरी वैल्यू नहीं होती है, ठीक है जी। ओके, अब गैसेस हवा में उड़ गई तो अब आपका उसका कोई वैल्यू नहीं है, ठीक है जी। तो ये आपको समझ में आ गया दोस्तों कि वेस्ट क्या होगा, ठीक है, इसमें कोई डाउट आपको नहीं होगा। अब टाइप्स ऑफ Wastage, एक होता है नॉर्मल Wastage, एक होता है एबनॉर्मल Wastage. नॉर्मल Wastage वो होता है जो कि होना ही होना है। अब मान लो दूध की चाय बना रहे हो, दूध जब गर्म करोगे तो हवा में दूध उड़ जाएगा ना कुछ इवेपोरेशन से, तो उस Wastage को आप कंट्रोल नहीं कर सकते, ठीक है। ये एक नेचुरल होता है और इसको अवॉइड भी नहीं कर सकते। एबनॉर्मल Wastage क्या होता है, दूध आपसे ज़्यादा गर्म हो गया, जल गया, ये क्या है एबनॉर्मल Wastage, जिसको आप कंट्रोल कर सकते हो, प्लानिंग करके चीज़ों से बचा सकते हो, चोरी से बिल्ली दूध पी गई, ठीक है, <clears throat> तो आप वहाँ पे भी बचा सकते हो। तो ये एबनॉर्मल होता है, यानी कि इसको हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है जी, ओके। ये किसी भी प्लानिंग आपकी सही नहीं है, आपने अनसाइंटिफिक तरीके से काम किया, नेचुरल कैलेमिटी कुछ आ गई, नेचुरल कैलेमिटी मतलब बिल्ली आके दूध पी गई भैया, ठीक है। तो अब ये आपको समझ आ गया Wastage क्या होता है। The cost of normal Wastage is borne by production by, अब मान लो जो नॉर्मल Wastage होता है वो हम लोग प्रोडक्शन में ही जोड़ देते हैं। अब चाय बनाते वक्त दूध हवा में उड़ गया तो वो हम लोग उसी में ऐड कर देंगे, ठीक है जी। और दोस्तों यहाँ पे जो एबनॉर्मल वेस्ट होता है उसको हम लोग प्रॉफिट एंड लॉस account में चार्ज कर देते हैं, डज not born by, क्योंकि वो प्रोडक्शन में तो हुआ नहीं है, तो हम लोग एक तरीके से उसको लॉस मानते हैं अपने प्रॉफिट एंड लॉस account में। लेकिन जो नॉर्मल Wastage होता है वो हम लोग लॉस नहीं मानते और उसको हम लोग cost में ही, सामान की cost में ही ऐड कर देते हैं, ठीक है जी, प्रोडक्शन के cost में ही ऐड कर देते हैं, ठीक है। दोस्तों ये हो गया। अब आपका आता है Scrap. अब क्या होता है, दूसरा पॉइंट क्या है, Scrap. Scrap को आप लोग कूड़ा बोलते हो, यानी कि जिसकी कुछ वैल्यू आपको मिल सकती है। अब मानो पुरानी साइकिल आपके घर में पड़ी हुई है तो उसको बेचोगे तो कुछ ना कुछ तो मिल जाएगा ना, पुराने अखबार हो गए, ठीक है। तो Scrap दोस्तों एज अ इंसिडेंटियल रेसिड्यू, यानी कि जो बचा हुआ हिस्सा होता है ना सर्टेन टाइप्स ऑफ मैन्युफैक्चरिंग में, यूजिंग स्मॉल टाइप्स के होते हैं, इनकी वैल्यू कम होती है, रिकवरेबल विदाउट फर्दर प्रोसेसिंग, यानी कि इसको आप उसी कंडीशन में बेच के कुछ पैसा निकाल सकते हो। Scrap यानी कि वो लॉस जो कि दिखता है, विजिबल है, कलेक्ट किया जा सकता है और अनयूजेबल नहीं है बट बेचने आगे बेचने योग्य है, ठीक है जी। तो दस जो हम लोग बेचने योग्य होता है Scrap उसको बोलते हैं Scrap, जो बेचने योग्य नहीं होता है उसको बोलते हैं दस saleable portion of the unusable material, उसको बोलते हैं Scrap. यानी कि हमारे यूज का तो नहीं है बट बेचेंगे तो कुछ ना कुछ पैसा आ जाएगा, इसी को बोलते हैं Scrap, ठीक है जी। ओके, एग्जाम्पल के तौर पे जब आप इन्वर्टर लगवाते हो, पुरानी बैटरी जब आपकी जाती है, मानो आपका इन्वर्टर लगा हुआ था, आपकी बैटरी खराब हो गई, जब नई बैटरी आती है तो पुरानी बैटरी आपके लेके जाता है, उसके बदले में कुछ पैसा आपको दे देता है, ये आपका हो गया Scrap, ठीक है जी। अब एक होता है कुछ टाइप्स के भी Scrap होते हैं, ठीक है जी। Scrap जो होता है हमेशा विजिबल होता है, वेयरएज वेस्ट मे और मे not be visible, मतलब वेस्ट हमेशा दिखेगा तो नहीं दिखेगा। जनरली वेस्ट की कोई वैल्यू नहीं होती बट Scrap की कुछ ना कुछ नॉमिनल वैल्यू होती है जो बेच के आप निकाल सकते हो। अब टाइप्स ऑफ Scrap, एक होता है लेजिटिमेट Scrap, ये क्या होता है, it arises due to nature और ऑपरेशनल प्रोसेस, ये अपने आप होता है। जैसे मान लो चीज़ें पंचिंग, टर्निंग, बोइंग, ये क्या होता है अपने आप नेचर के द्वारा होता है, इसमें आप कुछ नहीं कर सकते, ठीक है जी।
एडमिनिस्ट्रेटिव Scrap यानी कि ये चीज़ें होती हैं बिजनेस में जब डिसीजन लेते हैं तो डिसीजन लेने के कारण चीज़ें पुरानी हो जाती हैं। जैसे मान लो आपने कहा हम लोग अब नए कंप्यूटर यूज़ करेंगे, नई मॉनिटर यूज़ करेंगे, जब नई मॉनिटर यूज़ करेंगे तो पुरानी जो मोटी वाली मॉनिटर थी वो खत्म हो गई, तो आपका भैया ये वाला क्या हो गया, अब Scrap हो गया, इसको बेच के आपको कुछ पैसा मिलेगा। Defective scrap it arises on account of inferior quality of material. जब हम लोग घटिया क्वालिटी के मटेरियल से कोई काम करते हैं तो सामान जब खराब हो जाता है तो उसको बोलते हैं डिफेक्टिव मशीन, ठीक है। ये दोस्तों एबनॉर्मल कैटेगरी में आता है because it arises due to abnormal causes, क्योंकि भैया आप घटिया सामान इस्तेमाल करोगे बैठोगे तो टूट ही जाएगा ना जी, ठीक है। अब दोस्तों ट्रीटमेंट ऑफ Scrap, इसको कैसे ट्रीट करते हैं, तो अगर वैल्यू ऑफ नॉर्मल Scrap है, चाहे वो लेजिटिमेट हो चाहे वो एडमिनिस्ट्रेटिव हो, is negligible, it may be उसको क्रेडिट कर देते हैं प्रॉफिट एंड लॉस account में अदर इनकम की तरह। However this treatment is not considered much practical, ये ज़्यादा अच्छा माना नहीं गया है, ठीक है। तो आपको ज़्यादा ट्रीटमेंट में घुसने की जरूरत नहीं है, बस ये समझो कि Scrap क्या होता है, ठीक है। फिर दोस्तों Spoilage का मतलब क्या होता है? Spoilage का मतलब होता है represent that portion of processed work which has been spoiled in the manufacture at a which can be used again in manufacture as a raw material और sold as a seconds। दोस्तों मतलब कि कोई काम करे तो वो काम सही से हुआ नहीं, वो काम खराब हो गया, लेकिन हम उसको दोबारा बना सकते हैं या फिर दोबारा उसको सेकंड हैंड बेच सकते हैं। मानो कि हम शूज़ बनाए थे, शूज़ बनाए तो कुछ दिक्कत आ गई, साइज में दिक्कत हो गया, कुछ कट हो गया, कुछ डिज़ाइन खराब हो गया, तो यानी कि उसको दोबारा ठीक किया जा सकता है या फिर उसको हम लोग सेकंड हैंड बेच सकते हैं। इसको बोलते हैं Spoilage, ठीक है जी। Spoilage प्रोडक्शन का वो पार्ट होता है जो कि स्टैंडर्ड या क्वालिटी के हिसाब से नहीं होता, कुछ उसमें कमी होती है, तो उसको हम लोग या तो डिस्पोज कर देते हैं या तो भैया हम लोग उसको सेकंड हैंड की तरह बेच देते हैं। ये होता कब है, बिजनेस में कोई सामान बनाया नॉर्मली ये हो गया। Cost of material labour overhead stands incur in the spoilage, मानो मजदूर की गलती थी, सामान की गलती थी, कुछ भी हो सकता है ना जी। The production is such that it does not meet the dimension, यानी कि आपने सोचा कि इस क्वालिटी का सामान बनेगा, बस उस क्वालिटी का सामान नहीं बना, ठीक है जी। The spoilage can not be repaired और rectified at at any cost at the economic cost, यानी कि Spoilage को हम किसी भी तरीके से रेक्टिफाई नहीं कर सकते बट रिपेयर कर सकते हैं, यानी कि उसको ठीक किया सकता है बट वो बिकेगा तो सेकंड हैंड ही अब, ठीक है जी। Spoilage को या तो डिस्पोज कर दो या भैया एज ए रॉ मटेरियल दोबारा इस्तेमाल कर लो, यानी उसकी चीज़ों का सामान निकाल के जो बच गया है दोबारा से इस्तेमाल कर लो। अब एक होता है नॉर्मल Spoilage, एक होता है एबनॉर्मल, यानी कि जो नॉर्मल तरीके से हुआ है वो नॉर्मल हो गया, जो एबनॉर्मल तरीके से हुआ वो एबनॉर्मल हो गया, ठीक है जी, ठीक। अब दोस्तों आता है डिफेक्टिव, यानी कि डिफेक्टिव सामान, ठीक है। The spoilage that does not meet the dimension, यानी कि जो सामान डायमेंशन या फिर क्वालिटी स्टैंडर्ड को पूरा करता ही नहीं है, ठीक है जी, लेकिन हम उसको दोबारा वर्क करके उसको फर्स्ट और या फिर सेकंड हैंड की तरह बना सकते हैं, ठीक है। सामान डिफेक्टिव निकल गया बट कोई बात नहीं, उसको दोबारा ठीक करके हम लोग उसको फर्स्ट हैंड की तरह या फिर सेकंड हैंड की तरह बना के बेच सकते हैं, तो इसको बोलते हैं डिफेक्टिव। दे अराइजेस क्योंकि हमने उसमें मटेरियल खराब लगा दिया, काम अच्छे से नहीं हुआ, सुपरविजन सही से नहीं किया गया, लॉन्ग प्लानिंग हो गई, डिफेक्टिव डिजाइन हो गई, डिफेक्टिव मशीन हमने इस्तेमाल कर दी, तो ये सब कारण हो सकता है, ठीक है जी।
तो भैया ये हो गया। अब ऑब्सोलेसेंस ऑफ मटेरियल, मटेरियल पुराना हो गया। ऑब्सोलेसेंस ऑफ मटेरियल का मतलब होता है वो मटेरियल हमने इस्तेमाल कर दिया जो कि पुराना था, ठीक है जी, जो कि हम दोबारा इस्तेमाल नहीं कर सकते थे। Due to change in present fashion, आज के टाइम पे फैशन ज़्यादा चेंज हो रहा है कि चीज़ें बहुत जल्दी पुरानी हो जा रही हैं। अब कॉजेज ऑफ ऑब्सोलेसेंस बताने की जरूरत नहीं है, फैशन में चेंज हो रहा है, हमको सही इन्फॉर्मेशन नहीं होती तो पुराना सामान खरीद देते हैं हम लोग। No promptness in the purchasing, हम लोग कभी कभी तुरंत सामान नहीं खरीदते हैं, टाइम लगा देते हैं, ठीक है। No correct information regarding the store, हमको नहीं पता कि सामान स्टोर में सामान है भी कि नहीं है, ठीक है। No cancellation of unnecessary purchase order, कभी कभी परचेज ऑर्डर दिए होते हैं और उसको कैंसिल नहीं करते हैं तो बेफालतू का सामान आ जाता है, ठीक है। अब कुछ और टेक्निक्स बताई गई हैं जो कि जिससे हम मटेरियल को कंट्रोल कर सकते हैं। पहला है just in time inventory system. Just in time का मतलब क्या होता है? It is a system of purchasing the material immediately before these are needed for the production process. दोस्तों ये जापान की टेक्निक है, जे I T, J I T ये जापान की टेक्निक दोस्तों है। यहाँ पे होता क्या है कि जापान क्या करता है, जब भी कोई उसको ऑर्डर आता है, यानी कि कोई सामान का ऑर्डर आया, तभी वो रॉ मटेरियल परचेज करता है और तुरंत सामान को बना के बेच, बेच देता है। यानी कि वो मटेरियल को खरीद के अपने पास में रखता नहीं है, जब उसको ऑर्डर आएगा तब वो क्या करेगा, मटेरियल को खरीदने का ऑर्डर देगा। और उसको इससे फ़ायदा क्या होता है कि मटेरियल को स्टोर करने का खर्चा बच गया, ठीक है। तो it is a system of purchasing the material immediately before they needed, before the production process. In other word, just in time purchasing of material is adopted where goods and raw material are purchase as when these are required, यानी कि सामान तभी परचेज करेंगे जब हमको उसकी जरूरत होती है। देयरफॉर मैन्युफैक्चरर और प्रोड्यूसर डू नॉट कीप, वो स्टॉक मेंटेन नहीं करते अपने स्टोर्स के अंदर, ठीक है। दोस्तों जापान में जब नागासाकी में बम वम गिर गया था, वहाँ जमीन, जमीन की कमी हो गई थी, तब ऐसा किया जाता था, ओके। अब इसका फीचर क्या है कि हमको हमेशा लेटेस्ट क्वालिटी मिलता है सामान के अंदर, प्राइस हमेशा मार्केट के हिसाब से होता है, सामान को स्टोर नहीं करना पड़ता, खर्चा कम होता है और एक अच्छा सप्लाई के साथ में रिलेशनशिप बनाया जाता है। एडवांटेज क्या क्या है? मटेरियल नहीं स्टोरेज करना, कम खर्चा, कम इन्वेस्टमेंट, मटेरियल हमेशा रीजनेबल प्राइस पे मिलता है, Wastage, Spoilage, थेफ्ट नहीं, चोरी नहीं होती है, बार बार ऑर्डर नहीं करना पड़ता हमको, purchase of good quality material, ठीक है जी, ओके। ये आपका दोस्तों हो गया। अब इन्वेंट्री टर्नओवर आपको पढ़ना नहीं है, बट आपको मैं छोड़ देता हूँ यहाँ, ठीक है। तो ये आपका, आपका चैप्टर खत्म हो चुका है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, जितना जल्दी आप लोग लाइक करोगे उतना जल्दी नेक्स्ट पार्ट में अपलोड करूँगा, ठीक है। मिलते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट में। Thank you so much.